मध्य प्रदेश जल्द ही अपनी नई सरकार चुनने जा रही है। राज्य में लंबे वक्त से भाजपा की सरकार है और बीते दो दशकों में कृषि क्षेत्र में राज्य ने बड़े बदलाव देखे हैं और प्रदेश की लगभग आधी अर्थव्यवस्था कृषि से जुड़ी है। लेकिन विकास दर ज़्यादा होने के बावजूद मध्य प्रदेश सामाजिक और आर्थिक सूचकांकों में इतना पिछड़ा क्यों नजर आता है, और खासकर तब जब बात महिलाओं की हो। नमस्कार, मैं कृष्ण मुरारी और आज हम बात करेंगे मध्य प्रदेश में महिलाओं की स्थिति पर। मातृ मृत्यु दर, कुपोषण, स्वास्थ्य से लेकर शिक्षा के मामले में मध्य प्रदेश के आंकड़े राष्ट्रीय औसत और उसके पड़ोसी राज्यों छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान और गुजरात से भी नीचे नजर आते हैं। जानकारों का मानना है कि राज्य में शिक्षा और स्वास्थ्य की बदहाली ने महिलाओं को और भी हाशिए पर ला दिया है। हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय में एंथ्रोपोलॉजी के प्रोफेसर राजेश कुमार गौतम का कहना है कि मध्य प्रदेश में स्वास्थ्य और शिक्षा दोनों क्षेत्रों की हालत खराब है। जिस हिसाब से इन क्षेत्रों में निवेश की जरूरत है उतना नहीं हो रहा है। मातृ मृत्यु दर यानी कि मैटरनिटी मोर्टेलिटी रेट के मामले में मध्य प्रदेश का आंकड़ा एक सौ तिहत्तर है, जो कि राष्ट्रीय औसत संतानवे से काफ़ी ज़्यादा है। देश में सबसे ज़्यादा मातृ मृत्यु दर मध्य प्रदेश का ही है। वहीं मध्य प्रदेश के पड़ोसी राज्यों की स्थिति कुछ ठीक दिखती है। राज्य सरकार की think tank Atal Bihari Vajpayee Institute of Good Governance and Policy Analysis के एक अध्ययन के मुताबिक सरकार ने यह महसूस किया है कि सार्वजनिक स्वास्थ्य व्यवस्था की हालत को सुधारना एक बड़ी चुनौती है। Female under five mortality rate के मामले में भी मध्य प्रदेश अपने पड़ोसी राज्यों छत्तीसगढ़, गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान से पीछे है। वहीं 15 से उनचालीस साल की उम्र के बीच की बावन दशमलव नौ प्रतिशत महिलाएं एनेमिक हैं। राज्य की बहत्तर प्रतिशत आबादी ग्रामीण इलाकों में रहती है। राज्य के धार जिले के लबरावदा गांव की रहने वाली 12 साल की धापू सातवीं क्लास में पढ़ती है, लेकिन उसका स्कूल आना जाना कभी कभार ही होता है। वह ज़्यादातर खेतों में अपने माँ बाप की मदद करती है। धापू की तरह राज्य में बड़ी संख्या में महिलाएं स्कूल नहीं जा पाती। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 के आंकड़े बताते हैं कि 15 से उनचास साल की उम्र के बीच की सिर्फ उनतीस प्रतिशत महिलाओं ने ही 10 साल की स्कूलिंग की है। साथ ही लड़कियों की उम्र 14 साल के पार होते ही उनका स्कूल जाना काफ़ी कम हो जाता है और ये राज्य की साक्षरता दर में भी दिखलाई पड़ता है। मध्य प्रदेश में सिर्फ उनसठ दशमलव दो प्रतिशत महिलाएं साक्षर हैं, जो कि राष्ट्रीय औसत चौंसठ दशमलव छह चार प्रतिशत से कम है। नीति आयोग के 2019-20 के हेल्थ इंडेक्स में भी मध्य प्रदेश का स्थान काफ़ी नीचे था। वहीं एन एफ एच एस 5 के आंकड़े बताते हैं कि 18 से उनचास साल की उम्र के बीच की 31% महिलाओं को शारीरिक या यौन हिंसा झेलनी पड़ती है और N C R का डेटा भी कहता है कि मध्य प्रदेश देश में महिलाओं के लिए सबसे असुरक्षित जगहों में से एक है। 2021 की एनसीआरबी की रिपोर्ट के अनुसार राज्य में चौंसठ सौ बासठ रेप के मामले दर्ज किए गए थे। हाल ही में उज्जैन में एक नाबालिग से रेप की घटना ने पूरे देश को चौंका दिया था। मध्य प्रदेश में महिलाओं से जुड़ी कई योजनाएं चल रही हैं और इस साल भाजपा की शिवराज सिंह चौहान सरकार ने चुनावों से पहले महिलाओं को साधने के लिए ladli behna yojana की शुरुआत की, जिसमें हर महीने महिलाओं को 1250 रुपये दिए जा रहे हैं। राज्य में इन दिनों हर जगह इस योजना के पोस्टर दिखाई दे जाते हैं, जिस पर लिखा है, Shivraj 'भैया की मदद से बदल रहा बहनों का जीवन। क्या सच में भैया की बहनों का जीवन बदला है? आंकड़े तो इस बात की तस्दीक कतई नहीं करते हैं। इंदौर के अटल बिहारी वाजपेयी कला एवं वाणिज्य महाविद्यालय में राजनीति विज्ञान की प्रोफेसर ममता चंद्रशेखर बताती हैं कि राज्य में सामाजिक और मानसिक तौर पर पिछड़ापन है। बाकी राज्यों के मुकाबले मध्य प्रदेश की महिलाएं कई मामलों में पिछड़ी नजर आती हैं। प्रोफेसर चंद्रशेखर लाडली बहना जैसी योजनाओं को वोट बैंक पॉलिटिक्स मानती हैं और कहती हैं कि इससे महिलाएं सशक्त नहीं बल्कि आलसी बन जाएंगी। सरकार को महिलाओं की स्थिति बदलनी है तो नीतिगत स्तर पर काम करना होगा। मध्य प्रदेश का 2022-23 का आर्थिक सर्वे यानी कि इकोनॉमिक सर्वे कहता है कि राज्य ने सामाजिक ढांचे के भीतर बराबरी लाने के लिए बीते डेढ़ दशकों में काफी निवेश किया है, लेकिन जानकार कहते हैं कि राज्य का समाज अभी भी सामंती यानी कि फ्यूडल बना हुआ है। एक देश बारह दुनिया किताब लिखने वाले लेखक शिरीष खरे कहते हैं कि उत्तर प्रदेश और बिहार की तरह मध्य प्रदेश में कभी सामाजिक न्याय की बात नहीं हुई और ना ही कभी यहाँ का पारंपरिक सामाजिक ढांचा टूटा है। राज्य में महिलाओं के लिए दीर्घकालीन नीतियों की काफ़ी कमी रही है और लाडली बहना जैसी योजनाएं कोई विजनरी योजना नहीं नजर आती। मध्य प्रदेश के चुनावी नतीजे ही अब बता पाएंगे कि इस चुनाव में महिलाओं को साधने की राजनीतिक दलों की कोशिश कितनी कामयाब हो पाई है। लेकिन एक बात तो तय है कि राज्य में महिलाओं की स्थिति बेहतर नहीं है और वे बस चुनावी मुद्दा भर बनकर रह गई हैं। इस तरह के और भी वीडियोस देखने के लिए ThePrint के साथ जुड़े रहिए।